नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं 2023 का महासंग्राम। मैं हूं आपके साथ ऋतु ज्ञानवानी। सबसे पहले बात Chhattisgarh की। विधानसभा चुनाव खत्म होते ही प्रदेश के डिप्टी सीएम ts Singh Deo ने एक बड़ा बयान दे दिया है। सिंहदेव ने कहा कि इस बार मुख्यमंत्री न बनने की स्थिति में आगे से कोई चुनाव नहीं लड़ूंगा, मतदाता जो जिम्मेदारी देंगे उसे निभाऊंगा। सिंहदेव ने कहा कि इस बार मुख्यमंत्री बनने का आखिरी मौका है, मुख्यमंत्री नहीं बनने की स्थिति में आगे चुनाव लड़ने का कोई औचित्य नहीं है।
मौका तो आखिरी है बनने का, ये तो तय है कि सीएम नहीं बनने की स्थिति में आगे चुनाव लड़ने का कोई औचित्य नहीं है, ना मैं लड़ूंगा। और जो काम मिलेगा मतदाता जिम्मेदारी देंगे तो उसको निभाने की मैं भरपूर कोशिश करूंगा। मन की भावनाएं हैं, मन में रखा है तो उससे बड़ी चीज़ क्या है, वो तो मिल ही गया। बाकी तो भौतिक रूप से काम करने का मौका है, मिलेगा तो मुझे खुशी होगी। मैं भी चाहूँगा कि जिस स्थान पे काम करने का मौका मिले करके देखूं। विधायक था तो विधायक के रूप में काम किया जितना कर सकता था। नेता प्रतिपक्ष के रूप में काम करने का मौका मिला तो वहाँ जो मैं कर सकता था मैंने अपना योगदान दिया। मंत्री के रूप में काम करने का मौका मिला तो मंत्री के रूप में विभागों में जो भी कर सकता था।
और दूसरी तरफ सिंहदेव के बयान को बीजेपी ने हाथों हाथ लिया है। बीजेपी प्रदेश मीडिया प्रभारी अमित चिमनानी ने कहा कि पिछली बार congress ने सिंहदेव के साथ बड़ा धोखा किया, ढाई ढाई साल के फॉर्मूले पर चुनाव लड़ा था, लेकिन पार्टी ने उन्हें धोखा दे दिया। जबकि इस बार सिंहदेव के मुख्यमंत्री बनने की कोई संभावना ही नहीं है, क्योंकि इस बार बीजेपी सरकार बनाने जा रही है।
मुख्यमंत्री पिछली सरकार में ही बना दिया जाना था, लेकिन उनके साथ एक बड़ा धोखा हुआ, इसकी सहानुभूति सभी को है। लेकिन अब वो मुख्यमंत्री बनेंगे इसकी संभावना ना के बराबर इसीलिए है क्योंकि अब congress की सरकार नहीं आ रही है। जब ढाई साल का कमिटमेंट था और सरकार भी थी तब उन्हें मुख्यमंत्री बना देना चाहिए था, लेकिन जो congress पार्टी अपने वरिष्ठ नेताओं के साथ ही इतने बड़े धोखे करती है, वो जनता से कैसे दगाबाजी करने से बाज आएगी, ये जनता जान चुकी थी। इसलिए अब congress को विदा करके Chhattisgarh में कमल खिलाने।
तो सिंहदेव ने यह बड़ा बयान दिया, जिसके बाद जो है बीजेपी ने भी पलटवार किया। बोला किसी तरह की कोई संभावना नहीं है सिंहदेव के मुख्यमंत्री बनने की, क्योंकि इस बार बीजेपी सरकार बनाने जा रही है, बीजेपी का मुख्यमंत्री बनेगा। तो ये बड़ा बयान सिंहदेव के द्वारा, उसके बाद पलटवार जो है बीजेपी के द्वारा किया गया है। बता दें आपको, सियासत लगातार इन पांच सालों में हमने देखी मुख्यमंत्री पद को लेकर के। दरअसल ढाई ढाई साल के फॉर्मूले पर congress चल रही थी, पर ऐसा हो नहीं पाया और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ही कमान जो है संभाल रखी इन पांच सालों में और सियासत खूब होती रही, मनमुटाव भी होते रहे, पर आखिरी में जाकर के टीएस सिंहदेव को जिम्मेदारी दे दी गई, बड़ी जिम्मेदारी दे दी गई, उन्हें उप मुख्यमंत्री बना दिया गया। उसके बाद भी बीजेपी लगातार घेरती रही, चुटकी लेती रही। अब जब चुनाव हो चुके हैं, अब इंतजार है, रिजल्ट्स का इंतजार है, तीन तारीख की काउंटिंग का इंतजार है, तो पूरा आ, सोच रहे हैं टीएस सिंहदेव कि अब जब सरकार बनेगी तो टीएस सिंहदेव को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। उधर बीजेपी चुटकी ले रही है। बीजेपी का कहना है कि ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। पहले तो इन्होंने ढाई ढाई साल का फॉर्मूला चलाया, तब वक्त था इनके पास, तब किया नहीं। अब जब बीजेपी सरकार बनाने जा रही है तो इन बातों का कोई औचित्य नहीं बनता। आपने सुना टीएस सिंहदेव को भी, उन्होंने बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा हमारी सरकार बनती है, मैं मुख्यमंत्री बनूंगा। और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ अभिषेक शुक्ल जुड़ गए हैं। अभिषेक, हमने इन पांच सालों में खूब सियासत देखी मुख्यमंत्री के पद को लेकर के, चूंकि ढाई ढाई साल का फॉर्मूला अपनाया गया था congress के द्वारा, पर कमान मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ही संभाल रखी और मनमुटाव भी हमने देखे, फिर चीजें सामान्य होती हुई भी हमने देखी और आखिरी में जाकर के हमने ये देखा कि टीएस सिंहदेव जी को जिम्मेदारी दी गई, डेप्यूटी सीएम बनाया गया। पर अब जब चुनाव हो गए हैं तो वो दावा कर रहे हैं कि हाँ, मुझे बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी, मुख्यमंत्री बनाएंगे मुझे।
बिल्कुल, देखिए कल वोटिंग खत्म हो गई है और वोटिंग के बाद उप मुख्यमंत्री टी एस सिंहदेव ने अगली पारी के लिए अपनी दावेदारी यहाँ पर पेश कर दी है। उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि सीएम बनने का उनके पास आखिरी मौका है, क्योंकि इसके बाद वो चुनाव नहीं लड़ेंगे। तो साफ तौर पर सी, सीएम बनने के लिए जो दावेदारी है वो टी एस सिंहदेव ने अपनी यहाँ पर ठोक दी है। एक तरीके से आला कमान को मैसेज दिया है और ये एक तरीके से कहा जाए कि आने वाले समय के लिए दावेदारी पेश करने के साथ प्रेशर बनाने का भी एक तरीका है और वो दौड़ में शामिल है और दौड़ में ये उनके पास आखिरी मौका है, ये भी उन्होंने क्लियर किया है। तो कुल मिलाकर 2018 में जो परिस्थितियां थी, हालांकि उस समय कोई नाम घोषित नहीं था, तब भी तीन चार नाम सामने आए थे और रिजल्ट आने के बाद उहापोह का दौर था, उस समय दिल्ली बुलाया गया था तमाम बड़े नेताओं को और वहाँ पर बैठक हुआ था और बैठक के बाद वहाँ पर फैसला हुआ था कि कौन सीएम बनेगा, तो भूपेश बघेल के नाम पर मुहर लगी थी। इस बार टी एस सिंहदेव ने रिजल्ट आने के पहले ही अपने दावेदारी ठोक दी है। तो समझ लीजिए एक तरीके से रिजल्ट आने का इंतज़ार नहीं किया है और पिछली बार वो पीछे छूट गए थे इस दौड़ में और इस बार वो शायद यही चाह रहे हैं कि वो दौड़ में आगे रहें, इसलिए रिजल्ट आने के पहले ही अपनी दावेदारी यहाँ पर ठोक दी है उन्होंने और कहा है कि उनके पास अंतिम मौका है, इसलिए वो बड़ी जिम्मेदारी लेने को तैयार यहाँ पर है। आखिरी चुनाव है, ये भी उन्होंने यहाँ पर कह दिया। तो समझिए कि 2018 में जो रिजल्ट के बाद माहौल बना था वो यहाँ पर अभी से बनने लगा है, क्योंकि ts singh deo ने अपनी दावेदारी ठोक दी है।
वाकई अभिषेक, देखिए पिछली बार आपने जैसा कि जिक्र किया कि पिछली बार दौड़ में पीछे रह गए, कई कोशिशें की गई पर शायद हासिल नहीं कर पाए, हम ऐसा कह सकते हैं। अब जब उन्होंने दावेदारी ठोक दी है, यहाँ पर उन्होंने कह दिया है, या ये हम कहें कि आला कमान को उन्होंने ये बड़ा मैसेज दिया है, तो आखिर ऐसे किस तरह से देखा जाए, अगर यहाँ पर congress सत्ता में फिर से आती है तो क्या लगता है बड़ी परेशानी खड़ी कर सकती है congress के लिए?
देखिए, आला कमान के दिमाग में ज़रूर कुछ ना कुछ होगा। पिछली बार इतना बम्पर बहुमत मिलेगा अंदाज़ा नहीं था और इसीलिए बाद में बैठकर आला कमान ने तय किया और सबको बुलाया था दिल्ली, और दिल्ली बुलाने के बाद आपस में तय किया गया था। इस बार पिक्चर काफ़ी क्लियर होगी उनके केंद्रीय नेतृत्व के जहन में। पिछली बार क्योंकि विपक्ष में थी congress इसलिए ज़्यादा दिक्कतें थी, इस बार सत्ता में है congress. मुख्यमंत्री भूपेश बघेल एक चेहरा है मुख्यमंत्री के तौर पर जो पाँच साल रहे हैं। डिप्टी सीएम ts singh deo ज़रूर पिछली बार ढाई साल बाद उनका ढाई ढाई साल का फार्मूला था जो चर्चा में आया था, वो पाँच साल चर्चा में रहा। लेकिन एक बार फिर से जो दावेदारी उन्होंने ठोकी है, सियासी हलकों में गहमा गहमी ज़रूर है, चर्चा ज़रूर है और उनके भी जहन में यही बात होगी ज़रूर कि 2018 में रिजल्ट आने तक वेट किया गया था और उसके बाद दावा ठोका गया था, इसलिए इस बार उन्होंने पहले से अपनी दावेदारी ठोक दी है।
ठीक ठीक अभिषेक, श्रवण भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
और
श्रवण, टीएस सिंहदेव ने दावेदारी ठोकी और उस पर सियासत भी अब शुरू हो चुकी है। बीजेपी जो है चुटकी ले रही है, बीजेपी साफ तौर से कह रही है कि ऐसा कुछ सोचने की जरूरत ही जरूरत ही नहीं है, कोई औचित्य ही नहीं बनता ये सोचने का कि मुख्यमंत्री मैं बनूंगा, क्योंकि यहाँ पे बीजेपी सरकार बनाने जा रही है।
देखिए, ये बात तो तीन तारीख के बाद फैसला होगा कि किसकी सरकार बनेगी और किसकी सरकार नहीं बनेगी, लेकिन जिस तरह से ts singh deo ने इस बार साफ तौर पर कहा है कि इस बार अगर मैं सीएम नहीं रहूंगा तो आ, नहीं, आखिरी मौका है मेरा सीएम बनने का। और ये कहा जाए कि पिछले 2018 के अगर चुनाव की बात की जाए तो चुनाव और सरकार बनाने के बाद ये गहमा-गहमी की स्थिति हुई थी और कहीं ना कहीं है यही वजह था कि सिंहदेव जो है सीएम नहीं बन पाए और ढाई ढाई साल का जो फार्मूला था उस पर सिमट के रह गए। लेकिन इस बार अगर कहें तो हाई कमान, congress के हाई कमान को जो ये मैसेज है वो कहीं ना कहीं सिंहदेव पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं कि इस बार जो है सीएम का दावेदार जो है मैं ही हूं और इस बार मेरा आखिरी मौका है। जी।
ठीक ठीक ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया अभिषेक आपका भी, श्रवण आपका भी।
आगे बढ़ेंगे। सिंहदेव के बयान के बीच केशकाल से congress प्रत्याशी संतराम नेताम नाराज हो गए हैं। नेताम जिले के पदाधिकारियों की शिकायत लेकर रायपुर पहुंच गए और प्रदेश congress के अल्पसंख्यक विभाग के अध्यक्ष अमीन मेनन को पार्टी से बाहर करने की मांग की और राजीव भवन पर जमकर हंगामा किया। साथ ही उन्होंने कहा कि उनकी शिकायत पर कार्रवाई नहीं होती तो ब्लॉक से लेकर जिला अध्यक्ष तक सब congress से सामूहिक इस्तीफा देंगे।
चुनाव के बाद आज समीक्षा मैडम ले रहे हैं, उसमें मैं आया था। साथ में हमारे ब्लॉक congress कमेटी के जिला के प्रदेश के सारे congress के बूथ और सेक्टर जोन के लोग काफी आक्रोशित में थे कि अमीन मेमन जो अल्पसंख्यक आयोग का अध्यक्ष है, उन्होंने पार्टी विरोध काम किया है, भारतीय जनता पार्टी को लाभ पहुंचाने का काम किया, इसलिए हम लोग सब लोग आए हैं, अपनी बात को रखे हैं। हमारे प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि हम लोग आपकी आ, बात को सुने हैं, आवेदन को भी हम लोगों ने दिया है सीनियर लीडरों ने, और आ, समय पर उचित कार्रवाई होगी। हाँ, ये अमीन मेमन को आप पहले भी जानते हैं कि अंतागढ़ में सौदाबाजी करके और लाभ पहुंचाने के लिए भारतीय जनता पार्टी को, और वो पैसे लेने का काम करता है, भारतीय जनता पार्टी से पैसा लेता है और congress को नुकसान करता है। हम लोगों ने मांग किया कि ऐसे गद्दारों को यहाँ पार्टी में रहने का कोई अधिकार नहीं है। आने वाला समय में अगर ऐसा करेगा तो हम सारे केशकाल विधानसभा के बूथ, सेक्टर, जोन और ब्लॉक और जिले सारे लोग एक साथ इस्तीफा दे देंगे।